ठीक है तो लास्ट जो टर्न था उसके उपर हम लोगोंने अलग लग तरह की overlapping सीखी थी और आज हम करने जा रहे हैं use उसी concept को और यह सीखने जा रहे हैं कि किस तरह से molecules बनाए जा सकते हैं तो हम यहाँ पर examples of molecules ले रहे है explained by VBT formation of molecules using VBT pure overlapping using VBT pure overlapping आई यह सीखते हैं कैसे इनको बनाएंगे बड़ा easy तरीका है आपको सच में बड़ा तरीके से clear हो जाएगा सबसे छोटे molecules से start करते हैं let's say हमें hydrogen बनाना है H2 बनाना है कैसे बनाएंगे simple सा तरीका है जिसके अंदर हम लोग क्या करते हैं सबसे पहले configuration लिखेंगे hydrogen atom का that is 1s1 इसका जो orbital है वो मैंने यहाँ बना दिया इसमें की एक electron exactly इसका combination जो होने वाला है वो किसके साथ होने वाला है ऐसा ही एक और 1s1 configuration है hydrogen का यह दोनों जब आपस में मिलेंगे तो they are going to form a pair of electron in a orbital जिससे हम hydrogen बना सकता है अगर हम इसका diagram बनाएं simple diagram है जिसके अंदर जो reaction हो रही है वो कुछ ऐसी हो रही है कि s orbital that is 1s और इस दूसरे hydrogen का 1s orbital आपस में combine कर रहे हैं और कुछ इस तरह का structure बना रहे हैं यह nucleus यह nucleus this is h2 molecule बड़ा simple सा है और h2 molecule को represent करते हैं हम दो electron बीच में बना के इस तरह से हमने hydrogen को represent का very simple nothing to worry ओगे आगले चलते हैं question number second पर या example number second पर हमारे पास आता है f2 बनाने की बारी आती है हमने f2 कैसे बनाया आई यह सीखते हैं इसमें हमें दो चीजी लेके चलनी है fluorine fluorine का जो configuration है वो configuration है 1s2 2s2 2p5 और hydrogen hydrogen का configuration है 1s1 अब हम इसको कुछ इस तरह से बनाते हैं यह valent shell है तो valent shell मैं यहां लेकर चल रहा हूँ let's say this is 2p5 and this is 2s यह 2s है यह 2p5 है इसमें pair of electron है इसमें एक इसमें एक इसमें एक इसमें एक इसमें एक इसमें एक और इसमें इसमें बोलिया है यह सर्व है हाँ वो मैंने hf के लिख दिया मैं इसको अभी f2 करते हैं ठीक है और सामने भी बिल्कुल इसी तरह का condition आ जाती है सामने भी क्या जाता है इसी तरह का एक और अपन orbital इसको copy करते हैं और सामने पेज करते हैं बिल्कुल ऐसे ठीक है अब करना क्या है इसमें अगर आपन देखें ध्यान से तो यह इसके साथ में pair करके sigma bond बना ले यह कैसे बनाया हमने कहा कि यह लेट से यह 2PZ orbital है यह मान लेते हैं 2S है यह PX है यह PY है और यह PZ orbital है तो यह है 2PZ इसका combination सामने भी कौन है 2PZ दोनों आपस में कमाइंड हो रहे हैं और इस तरह का overlap कर रहे हैं और यह ने बना दिया F2 इसके अंदर यह Nucleus है और इसके बीच में 2 electron यहां पर reside कर रहे हैं इस समय अगर अपन देखें तो अब मस्त चीज समझने की क्या है वो भी देखेंगे यह जो यह फ्लोरीन और यह फ्लोरीन है इसके बीच में 2 electron का bond है यहां तक तो clear है लेकिन अगर हम ध्यान से देखें तो what about these electron यह दो यह दो और यह दो electron these are the pair of electrons which are present in the valence shell market valence shell market में मौझूद है but they are not participating in the bond formation so they are known as loan pairs उनको अपन क्या कहते हैं loan pairs यह valence shell का हिस्सा है लेकिन bond बनाने में यह participate नहीं कर रहे है so called loan pairs क्या मेरी बास सभी बच्चों को clear हो गई या नहीं हो गई हाँ यह यह यहाँ पर 2p x लिखता तो मैं x x लिखता था 2p y लिखता तो मैं y x लिखता था चीक आगे चलते हैं question number 2 पे चलते है थी पे चलते है थी नमबर है oxygen oxygen के अंदर oxygen जो होता है उसको configuration है 1s2 2s2 2p4 this is valence shell अब हमें इस valence shell को draw करना है देखी कैसे हम इस valence shell को draw करते हैं यह हमने इस valence shell को बना दिया अब की बार इसके अंदर total electrons कितने हैं चार हैं जो भी मैं बनाने जा रहा हूँ यहाँ पर कुछ इस तरह से यहाँ पर एक और unpaid electron exactly सामने भी कुछ इसी तरह की इस्टिए है यह हमने ऐसा बना दिया this is 2s this is px this is py and this is pz इसमें pair of electron है इसमें pair of electron है इसमें one और one electron है मान लेते हैं z axis के along अगर यह जोड़े हैं तो z axis के along पर यह sigma bond बना लेगा और उसी z axis के along py और py आपस में pi bond बना लेगा हमने फिर से बाद समझाने कोईश करी यह हमने एक oxygen लिया पहला और यह ले लिया 2pz सामने वाले से combine कर रह हैं and on the same मैं इसको मान के चलता हूं कि this is 2py और इसको भी मान के चलता हूं that is 2py तो यह दोनों आपस में combine करेंगे इसमें एक electron है इसमें एक electron है यह दोनों तो pi bond बनाएंगे और इसमें एक electron है यह दोनों combine होके sigma bond बनाएंगे Is that clear with everybody? Yes, sir. चीक, तो यहाँ पर oxygen और oxygen के बीच में दो bonds आएंगे, one is sigma and one is pi and there are loan pairs, एक और दो loan pairs, there are two loan pairs present, one and two, one and two, इस समय इसका bond order की बात करेंगे, bond order 1, हमने उच दिन भी सिखा था, bond order मतलब number of bonds, sorry, bond order 2, कि मैंने उस दिन भी सिखा था, bond order का मतलब number of bonds, यहाँ चेक करेंगे, तो यहाँ bond order की value कितनी होगी, one, यहाँ bond order one होगा, क्या बासान में आगी, यहाँ अगर हम देखेंगे, तो यहाँ पर bond order भी कितना आ रहा है, one आ रहा है, तो मेरे काल से सारी बाते सभी बच्चों को clear है, कोई doubt है नहीं, very simple examples, आगे चलते हैं third number बे, third number मेरे पास आता है, that is n2, n2 को अपन compare करें, n2 को answer करें, तो nitrogen का configuration है, that is 1s2, 2s2, 2p3, अगर मैंने इसका diagram बनाया, तो यह 2p और यह 2s, यह हो गया 2p3 और यह हो गया 2s, इसके अंदर एक pair of electron है, इसमें pair of electron है, जिसमें इसमें 1-1-1 electron है, exactly सामने भी कुछ ऐसा ही है, इसमें pair of electron है, let's say px, let's say py और let's say pz, और यह है 2s, यहाँ पे pair of electron है, यह एक electron, यह एक electron, यह एक electron, एक electron, जोड़ रहा है इसे हमने यहां पर भी इनको Z-axis के along जोड़ा था उपर वाले case में इसको भी Z-axis के along जोड़ देते हैं तो यह सिगमा बन जाएगा Z-axis के along यह पाई बनाएंगे और Z-axis के along यह भी पाई बनाएगा अब यहां जो diagram है it again goes like this कि यह मैंने एक nitrogen ले लिया और यह मैंने दूसरा nitrogen ले लिया दोनों का यह जो A-Z है और इसके along यहां ने सिगमा बना लिया on the other hand यह जो हमने बनाया और यह जो हमने बनाया let's say this is 2PY और this is also 2PY इन दोनों के combination से हम लोगों ने यहां क्या बनाया there is one relatively simpler relatively कह सकते हैं और simple चले हम तो हमने यहां एक orbital ले लिया यहां एक orbital ले लिया और यहां पर भी एक orbital ले लिया let's say इसको मान लेते हैं PX मान लेते हैं यह भी मान लेते हैं PX और इनके along जो combination हो रहा है उसको हमने पाई बॉन का नाम के दिए क्याई बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है ऐसी कंडिशन में nitrogen और nitrogen के बीच में तीन electron के cloud है एक sigma और दो pi and there is one lone pair जो 2s में है आप मेरे hands को देखना यह जो दौनों combination नहीं sigma bond बना रहे है perfect sigma बन लिए यह दौनों पाई बना रहे है और यह दौनों भी number मेरे पास आता है hf hf को combine hf को बनाता है इसके लिए fluorine लेखते हैं तो वह होता है 1s2 2s2 2p5 और hydrogen होता है 1s1 अब इसकी अगर state देखूं तो this is the state आपके यह 2s है यह px है यह py है और यह pz है इनमें से कोई एक यह pair of electron है pair of electron है pair of electron है यह unpaired electron exactly सामने भी स्थिती सी रहेगी यह नहीं सामने तो की बाट सिर्फ 1s है तो मैंने यहाँ पे सामने क्या बना दिया 1s बना दिया एक electron इन दौनों की बीच में combination होगा sigma बनाएगा of course यहाँ पर यह p orbital है pz और यह जुड़ेगा s orbital से 1s है यह कौन है 2pz along z axis यह z axis के along जुड़ेगा और हमें कुछ इस तरह का product देखने को मिलेगा यह जो हमने बनाया this is HF जिसके पास chlorine के पास तीन लोन पर आ गए and this is a sigma bond क्योंकि actual overlap से बनाएगा क्या बताएगे यहाँ तक सारी बास सभी बच्चों को clear है आप इसी pattern से आप इसी pattern से दूसरे molecules similarly आप ऐसे कई सारे molecules design कर सकते हो जो कि इसी base पर मतलब कोई भी बच्चा बना सकता है जैसे कि HCL बना दिया HBR बना दिया HI बना दिया और थोड़ा समय हिच के चा रहा हूँ बोलने में बट हाँ जैसे कि P2 बना दिया S2 बना दिया सरी तो exist ही नहीं करते तो यह इस VBT के ने थोड़ी बताया था उसके हिसाब से तो हमने बना दिये बट यह do not exist do not exist यह exist नहीं करते और हम इसको explain इसके form में कर देंगी किसने बना करा जैसे N2 बना वैसे P2 बना दो जैसे O2 बना वैसे S2 बना दो ठीक है लेकिन हमने try करा इसी तरह से explain करने का जैसे हमने सोचा water explain करते हैं हमने सोचा CH4 explain करते हैं हमने सोचा CH4 explain करते हैं हमने सोचा CH4 explain करते हैं तो यह VBT के हिसाब से explain नहीं हो पाए मतलब इनके अंदर कुछ problem आने लगी क्या problem आने लगी let's try हम बात करते हैं formation of CH4 formation of CH4 और bracket में लिखता हूँ according to VBT pure overlapping VBT pure overlapping के basis पे हमें explain करना है क्या बोलो CH4 को explain करना है चलो try करके देखते हैं कैसे explain होता है easy है मुश्किल नहीं है सबसे पहले हमने वही carbon ले लिए configuration लिखा 1s2 2s2 2p2 लिख दिया मैंने यहाँ पर इसकी ground state बनाई ground state के अंदर यह 2s है और यह 2p है यहाँ पर इसमें 2 electron आगए यहाँ इसमें 1 एक और एक और यहाँ पर pair of electron आगए यह आएगा excited state मैंने आपसे वादा किया है कि मैं सिखाऊंगा कि excited state क्यों आएगी excited state जब आएगी तो यहाँ पर electron जो है वो यहाँ से उठके 2p2 है यह मैं कुछ भी लिखे जा रहा हूं और तों लोग बोल भी नहीं रहा हूं और excited state के अंदर जो electron नहीं उठके यहाँ चला जाएगा अधिक है यह कौन है 2S है यह कौन है PX है यह कौन है PY है और यह कौन है PZ है बस खत्म अब क्या करना है चार hydrogen लेके आएंगे यह कौन है यह प्योर atomic orbitals है यहाँ पर यह 1S है यह 1S है यह 1S है यह 1S है सबका नाम है 1S1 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 यह hydrogen atom की orbitals है अगर आप देखें तो इन सभी के अंदर एक-एक restaurant महुत है बस करना क्या है इसको इससे जोडना है सिग्माबाद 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 इसको इससे जोडन के लिए कर दूसरे हईडरोजन के लिए को दूसरा अप्रियोग से होगा ना क्यार यह मैंने इदर से लिया, यह समान इदर से लिया, यह समान इदर से लिया, यह हाथ इससे मिलाया, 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 तो वैसी कारबन, कोई एक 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 ए बनाया दो बॉंड बनाया और तीन बॉंड बनाया क्या यह जो तीनों बॉंड में लिखने जा रहा हूं क्या यह और्बिटल टूपी वनेस ओवर्लैप से बना है let's say 2px 1s overlap से बना है ये वाला बना है 2py 1s overlap से बना है और ये जो बना है let's say 2pz 1s overlap से बना है हाँ या ना there is one more orbital here that is 1s orbital उसका कोई भी जरूरी नहीं है कि वो particular direction ने रहे कैसे इधर भी बना सकते हो आपकी मर्जी पड़े आप इधर भी बना दो क्योंकि direction fix ही नहीं उसका तो आपकी मर्जी पड़े जैसे बना दो ये ने कहीं एक जगे पर बना दिया this is 1s या 2s 1s overlap लग जता हूँ this is 2s 1s overlap क्या इसके basis पर मैं यहाँ पर क्या-क्या बोल सकता हूँ two types of overlap दो तरह के overlap है कौन-कौन से 2s 1s 2s 1s और दूसरा 2p 1s अरे हाँ या ना पहली चीज़ अगर मैं बात करूँगा bond energy की तो बताओ 2s 1s कल सिखाया उसके basis से बताना 2p 1s ज़्यादा stronger bond कौन होगा bond energy बोलो bond strength बोलो तो बताई ज़्यादा stronger bond कौन सा होगा 2p 1s का bond ज़्यादा stronger होगा या 2s 1s का 2p 1s क्यों होगा क्या नामें इसका प्रियांशी बताई पिटा इसमें ज़्यादा stronger होगा अच्छा इसमें से hybrid कौन है पिटा यह समझ में नहीं है यह मेरे तो बात different shell और same shell अच्छा मतलब डिफरेंट चीजे ज़्यादा stable होती है similar चीजों से ऐसा तो मैंने कुछ पढ़ाए ही नहीं है मैंने तो कहा था s और s का overlap सोचो और यह p और s का overlap सोचो मैंने orientation word बोला था इसमें मैंने similar और different तो word बोला ही नहीं था और hybrid और unhybrid जैसे यहां कुछ है नहीं यह तो orientation समझाया था मैंने का कि यह bond भी इदर बनाने जा रहा है और इसका electron cloud भी इदर ही घुम रहा है यह तो गोल गोल घुम रहे है दोनों जैने bond length की बात करते है 2s 1s और 2p 1s अपकोर्स इसमें overlap जादा हो रहा है तो यह लंबा bond होगा यह छोटा छोटा हो जाए अगली चीज आती है वो आती है bond angle अगर मैं आपसे पूछू bond angle का बताईए तो क्या 90 degree के angle होगा common sense है क्यों क्या px, py, pz जो होगे क्या वो यह दूसर से 90 degree के angle पर होगा तो bond angle यहां कितने degree का होगा 90 degree अरे हाया ना अगर कोई मुझसे पूछे geometry तो यहां पर मैं लिख रहा हूँ not certain बोलो क्यों इसका एक position यानि कि यह वाला जो orbital है यह वाला जो bonding है यह पता नहीं कहा है हाँ तो overall geometry certain नहीं है clear है और यह सब इसकार्ड करते है त्योरी ऐसी होनी चाहिए जो की explain कर सके अभी explain ही नहीं कर पा रहा है कहे कुछ और रहा है चल कुछ और रहा है नहीं समझ में आई मेरी बात ही आगी आगे चलू मैं इसके बाद अब इसी चीज को explain करने के लिए अगला concept आया जिसका नाम है hybridization वापे से heading डाल रहा हूँ formation of CH4 formation of CH4 using VBT using VBT पर अब की बार लिख रहा हूँ that is hybridization theory hybridization theory अब हम लोग क्या कर रहे है हम लोग ऐसी condition के अंदर वोई CH4 बना रहे है नाम भी VBT है लेकिन hybridization theory के साब से clear है अई इसके लिए कपन story सुनने की कोशिश करते है क्या story है जरा board पर इस story पर ध्यान दीजिए बड़ी simple सी story है एक बार की बात है चार दोस्त होते हैं वो जाते है किसी hotel में रहने के लिए छुटिया मनाने जाते हैं तो चलते लते रास्ते में एक hotel देखते हैं बड़िया से लग रहा है चलते हैं चले आते हैं चारों जाके manager से के प्रूं बूक करते हैं और रूमें चले जाते हैं ठोड़ी तेरवाद एक दोस्स जो है वह आता है और तीसरा दोस्त भी भाहर आता है, खुछ ऐसी बात करता है, लेकिन चौथा दोस्त जो होता है, वो भाहर आता है बड़े गुसें, और मैनेजर को आके उस पर चिलाने लग जाता है, डाटने लग जाता है, बोलता है यार, ये गलत बात है यार, हम चारों दोस्त आए, तुमने इन तीनों को जो room दिया हुओ तो फिर भी ठीक ताक है, मेर रूम तो बहुत ही कराब है, गंदा हो रहा है, इसी नहीं चल रहा, फैन नहीं चल रहा, बद्बू आ रही है, बात्रूम गंदा हो रहा है, मतलब सब कुछ खराब है, और वो मैनेजर से जगणने लग जाते हैं, होटल छोड़के चले जाते हैं, मैनेजर जो है, वो मुस्कराता रहता है, वो दोस्ट बोलते हैं, घजब है, तो मुस्कराता रहता है, अम नेरे को डाट रहे हैं, तो मुस्करा रहता है, मेरे रोज़का है पर लेकिन ऐसा रिपीटिटली होने के कारण वो एक दिन अपने मालिक के पास जाता है उसको कहता है कि मैं तो जा रहा हूं नौकरी छोड़के आप जानो आपको होडल जा बूला क्यों रोज आपकी चक्कर में मेरे थपड़ बढ़ती है लोग मुझे है देखो मेरी हर एक वर्ड्स पर ध्यान देना हर एक चीज की पीछे कारण है अब ऐसी कंडिशन के अंदर क्योंकि सीजन आने वाला है लोग आने वाले उनको पता है तो वो क्या करते हैं रिनोवेट करते हैं उनके होटल में बहुत सारे कमरे होंगे मैं बेसिकली उनी चा नहीं कर सकता है यानि कि चार कमरों को पांच में कर सकता है कमरे चोटे हो जाएंगे और नहीं वो कमरों को जोड़के बड़ा-बड़े कमरे बना देगा नुकसान हो जाएगा तीन ही कमरे बनता हैं या दो ही कमरे बनता है तो चार तोड़ता है वापर चार ही बनाता है ले का तैयार करने वह दोस्त हैं वह तो लाए निकलते मैंननेजर से क्रचा, वह जाते है यह कहानी हो गई थी और देखो अब होटल एक दम मस्त हो गया है तोबले ठीक है हम रहते हैं वो चारो दोस जाते हैं चारो अलग-लग कमरे में जाते हैं पहले वाली कंडिशन में वो चारो दोस्ते हमके नामे हाइड्रो जब रहने जाते हैं तो वो देखते हैं कि अलग-अलग तरह के ओवरलैप हो रहे हैं 1s2p, 1s2p, 1s2p जो की relatively ठीक टाक ओवरलैप थे लेकिन 1s2s ओवरलैप अच्छा नहीं है इससे inequality आ गई है कहीं पर ओवरलैप अच्छा है और कहीं पर ओवरलैप खराब है इससे inequality आ गई है चीज़ unstable हो जाएगी, exist नहीं करेगी तो manager क्या करता है, मालब owner क्या करता है वो आपको यहां दिखाने जा रहा है वापिस से हम carbon लेते हैं, atomic number 6, we have 1s2, 2s2 and 2p2 हमने इसकी ground state बनाई, ground state में 2s और यह 2p, यह 2s है, यह 2p है, यहां दो electron, यहां एक और एक electron यह excited state आ गई, excited state में 2s से electron जो निकल गए, बाहर चला जाएगा 2p में तो this is 2s, this is px, this is py and this is pz, ठीक है, this is pure atomic orbital, यह कौन सी orbital है, pure atomic orbital, मैंने हर चीज को बहुत सो समझे का था, atom को पता है, कि hydrogen आ रहे है मैंने का न दिवाली आने वाली है, तो उनको पता था कि नहमान आएंगे, जब ऐसा होता है, तभी ध्यान रखना excitation होता है, बैठे-बैठे घर में excitation कभी नहीं होगा, और जब ऐसा होगा, तो वो renovate कराएंगे, तो उनको पता है कि hydrogen आने वाल है, चार कमरों को उन्होंने मिलाया था, तो चार ही कमरे वापस तयार करते हैं, इस process को hybridization कहते है, क्या process का नाम क्या होता है, hybridization, ऐसे में उन्होंने चार कमरे तयार करें, अब नाम आता है, इन कमरों का point आता है, इस कमरों का नाम क्या रखे तो suggestion आता है कि sir, जिनकी याद में ये कमरे बने हैं, उनी के नाम, इनके नाम पे रख देते हैं, मुला मतलब, मुला ये सरी एक S और तीन P से मिलकर बने हैं, तो इन चारो कमरों का नाम भी उनी के नाम पे रख देते हैं, SP3, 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 Are you getting my point? What I am saying, SP3 क्या है, is the name of the orbital, hybridization का नाम है SP3, और orbital का नाम भी SP3 है, hybridization का नाम होता है, वो ये denote करता है, कि कौन कितने से मिल रहा है, तो एक S तीन P से मिल रहा है, that is the name of the hybridization, which is SP3, दूसरी बात, the name of the orbital, जो है, वो भी इसी basis पे दिया आता है, कि वो किस से मिला है, अगर एक S तीन P से मिलकर बना है, तो orbital का नाम भी SP3 ही पेलाएगा, क्योंकि चारो orbitals हैं, ये देखा जाए, तो इस हाईब्रिड orbitals, ये हाईब्रिड orbitals हैं, और इन हाईब्रिड orbitals जो हैं, वो relatively stable हैं, क्यों stable हैं, प्रूव करता हूँ, यहाँ पे चारो में 1-1 electron होगा, चारो के energy exact same हो, अब आप लोगों को atomic structure में याद है, आप लोगोंने exchange pairs पड़े थे, क्या 1-1 के अंदर ही रहेगा, लेकिन ये तीनों आपस में exchange कर सकते हैं, क्या 2-X, P-X, P-Y, P-Z, electron exchange pairs हमने पड़े थे, यहाँ यह 1-2 के साथ, 1-3 के साथ, 1-4 के साथ, 2-3 के साथ, 2-4 के साथ, 3-4 के साथ, यह इतने सारे exchanges करेगा, क्या पहले की वोगों तीन exchange हो सकते थे, अब 6 exchanges possible है, तो क्या exchange pair बढ़ गए, stability बढ़ गए, अब आए वो चार लोग रहने के लिए hydrogen, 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 यह चारो के चारो कौन है hydrogen, atom है, इनका नाम है 1-1, इनका नाम है 1-1, 1-1, 1-1, यह इसके साथ जुड़ गया sigma bond, यह इसके साथ जुड़ गया sigma bond, यह इसके साथ जुड़ गया sigma bond, और यह इसके साथ जुड़ गया sigma bond, तो दिरा 4 bonds which are form चारो का नाम हमने क्या रखा सिगमा बताओ PX कहां मौझूद होता है क्या PX X-axis पे मौझूद होता है PY कहां मौझूद होता है Y-axis पे PZ कहां होता है Z-axis पे और S-orbital कहां होती है गोल होती है अब हमें जिम्मेदारी दी गई है चार orbitals मैं दिखाता हूँ कैसे यहाँ पर अगर अगर अपन देखें तो एक S-orbital है एक PX-orbital है एक PY-orbital है और एक PZ-orbital है इनके नाम हम रख देता है फिर से यह कौन है 2S है यह कौन है 2P-X है यह कौन है 2P-Y है और यह कौन है 2P-Z है ये चारो और्बिटल आपस में मर्ज होके चार नए और्बिटल बनाने वाले हैं My point is कि जब ये चार मिलेंगे तो मर्ज होके जो चार और्बिटल बनेंगे Hybridization होके चार और्बिटल बनेंगे तो चारो और्बिटल identical होंगे, इनके shape पर निहान देना आप, इनके shape में एक लोब छोटा और एक लोब बड़ा होता है दो लोब का होना P orbital के होने को बताता है लेकिन एक लोब का मोटा होना S orbital की mixing को बताता है चारो का नाम है SP3 SP3, SP3 SP3 ये है identical identical विलकुल identical है Hybrid orbitals है लेकिन अब ये हमारी जिम्मेदारी इनको कहा रखना है मैं वापिस से बोलता हूँ PX कहा रहेगा X axis पर, PY कहा रहेगा Y axis पर, PZ कहा रहेगा Z axis पर, S orbital होगी गोल, लेकिन अब ये नई orbital है Newly formed Newly formed Hybrid orbitals हैं अगर ये newly formed Hybrid orbitals हैं तो we can have a choice कि हम इनको कहा रखें तो किसी ने कहा कि सरी electron के cloud है न Orbital तो electron होगी होता है तो सरी दूसरे से repel करेंगे न मैंने कहा हाँ तो बोला इसको सर Maximum दूरी पर रख दो बोला सर Maximum दूरी क्या होती है तो बोला चार चीजों को Maximum दूरी पर जो रखा जाता है Maths के हिसाब से That is tetrahedron बना दिया जाता है तो हमने इनको Maths के हिसाब से इन चार Maximum दूरी पर रख दिया इसका नाम है SP3 इसका नाम है SP3 इसका नाम है SP3 और इसका नाम है SP3 इनके बीच में Maximum angle है 109 degree 28 minutes का अगर आपके को लग रहा है कि सर्फ 180 degree का angle तो 2 के बीच में होगा फिर तीसरा फिर कहां रखोगे फिर चौथा कहां रखोगे फिर इसलिए इसलिए this is the best structure of stability stability के basis पे this is the best structure this is known as tetrahedron and hydrogen आके जो जुड़ेगा ये electron मैंने किसके बना दिये carbon के electron बना दिये hydrogen आएगा अपनी तरफ से और आके जुड़ जाएगा यहाँ पर hydrogen आया अपना electron लेके जुड़ गया यहाँ hydrogen आया अपना electron लेके जुड़ गया यहाँ hydrogen आया अपना electron लेके और जुड़ गया आप देख सकते हैं कि वो भी tetrahedrally आया और axial overlap किया sigma bond, axial overlap मतलब जो भी नहीं x-axis, y-axis, z-axis इसलिए मैंने आपको कल कहा था कि x-axis, y-axis, z-axis पर जो आप sigma bond बनाने वाले हो, soon it's going to be waste क्यांकि आगे जाके आप sigma bond बना होगे hybrid orbital से, तो आप x-axis, y-axis z-axis नहीं बोल सकते वहाँ पर orbital s को, p को, d को इनको हम merge कर रहे थे, यहाँ पर हम नई orbitals के नाप आ गाए, sp3 orbital, sp2, sp, sp3, d सरे के orbitals के नाप हम पढ़े ही, तो hydrogen आ रहे हैं कहां से, जहाँ पर यह orbital मौजूद है, वहाँ से वो atom की तरफ आ रहे हैं, 4 sigma bond बना लिए, it's very obvious कोई भी बच्चा इस बात का नजवाब दे सकता है, इस overlap का नाम क्या है, क्या इसको हम sp3s overlap के नाम से जान सकते हैं, sp3s overlap के नाम से इसको हम जान सकते हैं, क्या, तो हम यहाँ पर कहेंगे, कि all ch bonds, all ch bonds are identical, identical, सारे ch bond identical हैं, with respect to bond energy, with respect to bond length, with respect to bond angle, अगर आप देखेंगे, तो सभी जगह पर angle जो होगा, वो 109 degree 28 minutes का अप होगा, in fact, geometry जो होगी, वो भी tetrahedral geometry होगी, tetrahedral geometry होगी, वो भी perfect है, and this is observed and explained, observed and explained, हमने इसको इस तरह से observe भी किया, और हमने इसको explain भी कर दिया, क्या बताईए आप में से हर एक बच्चा क्या इस point को समझ गया या नहीं समझ गया, ये सर समझ गया, सभी बच्चों को ये point समझ में आ गया, CH4 को मैंने समझाया, ये वो चारो दोस्त हैं, वो hydrogen है, वो जब आये, तो देखो, होटल में नया रेनोवेशन हुआ, और भड़िया bonding है, अब देखी, यहाँ पर क्या-क्या चीज़े हमने देख लेए, hybridization क्यों पढ़ें, because we have to explain, जो कि हम explain उपर नहीं कर पा रहे हैं, यहाँ पर not observe है, इसको हमको explain करना है, इसलिए हमें hybridization जिसी theory पढ़नी पढ़ेंगी, explain करने के लिए, दूसरा, nature में hybridization, जो nature में hybridization है, वो क्यों होता होगा, क्योंकि stability भढ़ जाती है, pure atomic orbital जो bond बनाए, और hybrid atomic orbital जो bond बनाए, आप देख सकते हैं, energy wise lower energy किसकी है, hybrid orbital की है, unhybrid orbital की है, अगर hybrid orbitals की lower energy है, तो भैतर bond बनाएंगे, यानि कि ये जो overlap है, sp3s overlap, ये वाले जो bond बना, और ये जो हमने overlap कराया, ps overlap या 1s overlap, क्या इनकी बहत, मानले ज़्यादा stable होंगे, या hybrid orbital वाले overlap ज़्यादा बहतर होंगे, यानि कि there are two stages of stability gain, पहला stability gain तो यहाँ हुआ, दूसरा जब इसने bond formation किया, इसको आपन क्या कहेंगे, bond form किया, तो दूसरी stability यहाँ बढ़ी, लेकिन पता है stability ज़्यादा बढ़ी, stability तो यहाँ पर भी बनी थी, जब यहाँ पर इसने bond form किया था, तब भी stability जगह पर बढ़ गई थी, तो stability तो जगह पर भी बढ़ी, लेकिन यहाँ stability थोड़ी ज़्यादा बढ़ी, क्यों stability थोड़ी ज़्यादा बढ़ी, क्योंकि पहले जो bond बन रहा था, वो normal orbital बना रही थी, अब hybrid orbital bond में बना रही, there are two stages of stability, पहली stability तो hybridization में ही create हो जाती है, जोंकि hybrid orbitals बनते ही, और relatively stable बने ही तो energy वहीं पर release होगी, ऐसा मान लो, और दूसरा जब hybrid orbital bond बनाएगी, तो relatively better bond बनाएगी, तो stability के दो stages होती है, second stage भी पहले वाली example से बहता है, और इसलिए nature में hybridization को prefer किया जाता होगा, आ रही है या नहीं आ रही है, वाई hybridization is favored, तीसरी चीज़ा आती है hybridization कैसे होता है, मैंने उसके छोटा सा example या छोटा सा नमूना आपको सिखा दिया, कि hybridization ऐसे होता है, कि जब surrounding atoms approach कर रहे होते हैं, तो hybridization होता है, क्या मेरी बास सभी बच्चों को clear है या नहीं है, बोलिए मेरा बच्चा, ठीक्टियों, ठीक है, देखो चड़ा दियान से, इस से related मैंने कुछ छोटी सी theory जो है, वो link रखी है, सबसे पहले ये बात मैंने अभी आपको समझा दी, किस तरह से होगा, demerits of VBT, demerits of VBT क्या है, VBT that is pure overlapping, fails to explain the shape or the geometry of molecule, अभी हम explain नहीं कर पा रहे हैं, point number two, this theory fails to explain several bond orders, bond parameters like bond order, bond energy, bond angle, ये सब explain नहीं कर पा रहे हैं, हमने देखा अभी CH4 में इसने explain नहीं किया, दूसी चीच, it fails to explain the existence of odd electron species, हमने आपको शुरुवात में भोला, कि तेरा unpaired, मेरा unpaired bond बनाने माल है, लेकिन दुनिया में कुछ ऐसे species मिलती हैं, जहां unpaired electron नहीं फिर भी exist कर रहे, there is no pairing, still they exist in nature, जैसे कि NO, NO2, they freely exist in nature, this cannot be explained using BBT, प्रोबलाखी, in fact hybridization भी उसको थोड़ा explain करेगा, but cannot be explained, 100%, आगे चलते, अब hybridization क्या है, अलग लग तेरे की खुबसूरत orbitals में आप बना रखे, बनेगी, कैसे बनेगी, वो सिखाया जाएगा, hybridization क्या है, एक hypothetical phenomena है, एक आटम की कितने भी नंबर, वो डिपेंड करता है, हमारे अभी एक्जाम्पल्स पर, कितने भी number of orbitals जो होती है, जो differ करती है, एनर्जी में थोड़ी, थोड़ी एनर्जी में differ करनी चाहिए, बेको PX, PY, PZ, मिक्स हो गए, आप कहते हैं, लेकिन 2S और 2P को मिक्स करना, इस hybridization, पर ऐसा नहीं कि आप 2S को 3S से mix कर दो, यह possible ही नहीं होगा, पड़ोसी होने चाहिए, ऐसा नहीं कि इस colony के, उस colony के साथ में मकान जोड़ दिया जाए, पास-पास वाले मकानों को ही जोड़ा जाएगा, लेकिन अलग-अलग मकान होंगे, उनी को जोड़ना कहेंगे, एक ही मकान अल्रेटी अंदर है, आप बोलो मैंने तो मकान जोड़ दिया, तो अल्रेटी एक ही मकान था, तो 2PX, 2PY, 2PZ को आप जोड़ रहे हो, आप जोड़ रहे हो, जैसे कि अगर मैंने जैसे अभी CH4 को समझाए, वैसे मैंने यहाँ पर कुछ प्रिंटेट और एक्जाम्टल भी ले रखें, अगर मैंने पुराना VBT सोची होती, तो एक Beryllium और एक क्लोरीन के बीच में PP ओवरलाप हो रहा होता, जैनि कि दोनों बॉंड अलग अलग नेचर के होते हैं, जबकि practically ऐसा नहीं है, practically अगर आप देखेंगे तो दोनों बॉंड exactly same nature के हैं, तो यह चीज hybridization ही explain कर सकती है, यह theory ने बताया, observed नहीं था, जबकि यह observed था और hybridization theory ने इसको explain कर दिया, yes या no, yes, definition क्या है, hybridization is the mixing of different shape or approximately equal energy atomic orbital and redistribution of energy to form new orbitals of same shape and same energy, these new orbitals are called hybrid orbitals and the phenomenon is called hybridization, क्या मेरी बास सभी बच्चों को clear है, इन्होंने यह explain कर ना, मैंने फिछले पेच्पे explain कर दिया, the difference is this, मेरी बास सभी बच्चों को clear है, there are several other examples we will consider, उसके बाद हम इस theory को start करेंगे from next turn, और इसके main points हम next turn पे पढ़ लेंगे, क्या बताओ मैंने अभी आपको यहाँ पे जो theory अभी यह समझाई, क्या सभी बच्चों को properly समझने है आ गई या नहीं आ गई, यह सभी बच्चों को प्रॉपर्फेक्ट ली आ गई, का 275 नंबर question तक करना है 178 से, क्या हो जाएंगे सभी के? Yes, sir. Yes, sir. चलिए, मिलते ने इक सन पे आगे का topic परेंगे, Thank you, बेटा. Bye, sir. Thank you, sir. Bye, बेटा.